दोस्तो हमारे प्रधान मंतरी डिजिटल इंडिया बनाने का दावा करते हैं लेकिन सचाई तो ये है कि मोधी सरकार एक भरती परिक्षा भी धंग से नहीं करवा सकती जिसका ताजा उधारन आररबी एंटीपीसी एक्जाम का रिजल्ट है सालों इंतिजार के बाद एंटीपीसी सीबिटीवन का रिजल्ट आया लेकिन उसमें भी सरकार घोटाले करने से बास नहीं आई लगभग 75 लाख युवाओं ने आररबी एंटीपीसी का एक्जाम दिया था जिनका भविश्य अब अधर में अटका हुआ है लेकिन छात्रों ने यहां हार नहीं मानी सरकार की मनमानियों को देखते हुए छात्रों ने एक बार फिर ट्विटर पर ट्विट्स का अमबार लगा दिया है और इजना ही नहीं दोस्तों एंटीपीसी रिजल्ट को लेकर सैक्डो छात्र सड़कों पर भी उतर रही है छात है और बिंकीसी स्लैश वन स्टूदेंट्स ट्रेंड कर रहा है दोस्तों छात्रों के समर्थन में तमाँ बड़े बड़े टीचर्स नेता सामाजीक्त कारेकटक ठते हैं प्रिये आरर्बी पिछले तीन चार वर्षों से कठिन अध्यन करने वाले चात्रों के जीवन के साथ मत खेलो किरपया संचोधित परिनाम जारी करें एफ़ी न्यूस की पुर्व डारेक्टर रांडा हबीब चात्रों के समर्थर में ट्वीट करती हैं त्रिपुरा प्रदेश यूद कॉंग्रेस के ओफिशियल ट्वीटर हैंडल ने भी चात्रों के समर्थर में ट्वीट किया है एंटीपीसी एक्जाम रिजल्ट स्कैम को लेकर चात्र ट्वीटर पर लगातार डिजिटल प्रोटेस्ट तो कर ही रहे हैं इसके साथ ही सेकडों की संख्या में चात्र सडकों पर भी उतर गए हैं एंटीपीसी रिजल्ट स्कैम से गुसाए छात्रों ने कई जगह रेल भी रोकी हैं। इन वीडियोस पर देखिए किस तरह छात्र आकरोशित होकर सडकों पर उतर आए हैं। दोस्तों एंटीपीसी एक्जाम रिजल्ट स्कैम और छात्रों से जुड़े तमाम मुद्दों से अपडेट रहने के लिए नैशनल टाइम्स को सब्सक्राइब करें। इसके साथ ही बैड आइकॉन को दबाना ना भूले। मेरा जीन न मरना दुस्वार हो गया एक बेवपा से मुझे प्यार हो गया एक बेवपा से